Hello gorgeous people, welcome to GloriousZindagi. Well, तो आज हम बनाने जा रहे हैं नवरत्न custard. आप नवरत्न custard भी कह सकते हैं, creamycustard भी कह सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, custard भी कह सकते हैं। <laughs> वेल, थोड़ा सा बनाने का तरीका अलग होगा। और मैंने custard की एक रेसिपी पहले भी शेयर की थी, उसका मैं आपको लिंक दे दूँगी, उसमें भी मैंने थोड़ा सा अलग ही कुछ करने की कोशिश की थी। तो फ़िलहाल यहाँ मैंने दो ग्लास दूध लिया है और उसमें एक हाफ टी स्पून जो है राइस फ्लावर मिलाया है। चावल का आटा मिलाने से जो है एक बहुत अच्छा टेक्सचर आता है। तो मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ कि मैं जब भी custard बनाऊँ तो चावल का थोड़ा सा आटा जो है वो डालूँ ज़रूर। वो घर में ही मैं बना कर रख लेती हूँ, आप लोग भी बनाते ही होंगे। तो उसको मैं पहले ही मैंने साथ में ही डाल दिया है ताकि लम्स वगैरह भी ना बने, गुठलियाँ वगैरह, और ठंडे दूध में ही डाल दिया है। ठंडा मतलब रूम टेम्परेचर पे था। और अब मैं इसको चला रही हूँ। तो थोड़ा जल्दी ही यूँ डाल दिया है कि पकने में थोड़ा टाइम लेगा। तो और एक चीज़ ये भी है कि चावल हम भिगो के, धो के, सुखा के मतलब करते हैं तो उतना ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं, पाउडर फॉर्म में हो जाते हैं वो, तो जल्दी ही हो जाएगा ये। अब यहाँ पर मैं ले रही हूँ ये इस तरह से मैंने जो है ये एरारूट पाउडर लिया है, या आप इसे कह सकते हैं कॉर्न स्टार्च, मैंने वो ले लिया है दो चम्मच और उसको मैं दूध में मिला ले रही हूँ। तो ये मेरा custard का काम करेगा। मैं घर में ऐसे ही custard बनाती हूँ, बाहर से नहीं लेती। थोड़ा सा मैंने इसमें येलो कलर ऐड कर दिया है और ये हमारा custard पेस्ट तैयार हो गया है। यहाँ अब इसके बाद मैं इसमें यहाँ पर अब चीनी ऐड करती हूँ। चीनी ऐड करने के बाद इसे थोड़ा मैं पकाऊंगी। तो मैंने तीन चम्मच चीनी जो है डाल दी है, तीन टेबल स्पून। तो आप चार भी ले सकते हैं और आपके ऊपर डिपेंड कर रहा है, दो भी ले सकते हैं, अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप लीजिएगा। अब हम इसमें ये custard ऐड कर देंगे जो मैंने अभी ये मिक्सचर बनाया था, और इसको हम थोड़े ज़्यादा देर पकाएंगे ताकि जो स्टार्च का एक कच्चापन है, चीनी का कच्चापन है, ये सब मिल जाए और साथ साथ चावल भी और अच्छे से इसके साथ पक जाए। ये सब बनाने के बाद अब हम इसको गैस को मैंने मतलब बंद कर दिया और थोड़ी देर मैं इसको ऐसे ही चलाती रही और ठंडा होने रख दिया रूम टेम्परेचर पे। अब ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है, एकदम रूम टेम्परेचर पे आ गया है। इस स्टेज पे मैं इसको विस्क कर रही हूँ और काफ़ी देर तक मैं इसको फेंटूंगी। तो मैंने करीब दो मिनट इसको इसको यहाँ पर जो है ऐसे फेंटा है, तो एकदम इसका क्रीमी टेक्सचर आ गया है। अब मैं यहाँ ऐड करूँगी तीन चम्मच मलाई, आप चार भी ले सकते हैं और मलाई या आप क्रीम भी ले सकते हैं, और फिर इसे खूब अच्छे से मिला लीजिएगा। तो इस ये स्टेप तो आप बिल्कुल स्किप कीजिए ही नहीं, ये इसकी जान वाला स्टेप है। मेरे पास ये आइसक्रीम थी, कोई भी फ्लेवर ले लीजिए आप, जब भी घर में आइसक्रीम आए उस वक्त आप ये बना सकते हैं। तो ये आइसक्रीम थी, मैंने ये डाल दी है तीन टेबल स्पून या थ्री स्कूप जो भी आप कह सकते हैं, ये मैंने डाल दी है।
आइसक्रीम को हम ज़्यादा नहीं मिलाएंगे, बस हल्का सा ऐसे ही करेंगे, थोड़े से उसके पीसेस इस तरह से रहने देंगे। मलाई और custard को मैंने अच्छे से फेंटा था। अब आप इसका टेक्सचर देखिए, आप यकीन करें बहुत क्रीमी टेक्सचर आता है इसका। आप और कोई चीज़ मतलब जो मैं अब आगे यूज़ करूँगी यूज़ करें ना करें, बट ये दो चीज़ें इसमें custard में ज़रूर डालें। तो अब आती है बारी फ्रूट्स की। तो मेरे पास बनाना केला अवेलेबल था, मैंने वो डाल दिया है। आप लोग और मिक्स्ड फ्रूट की तरफ जा सकते हैं। मैंने आपसे पहले एक वीडियो शेयर किया था, कुछ चीज़ें मैंने बनाई थी कि अपनी डिशेस को कैसे आप कलरफुल बना सकते हैं, तो वो इस custard में यूज़ भी होती हैं, तो मैंने वही यूज़ करते हुए मतलब की हैं, और ये क्योंकि की जाती हैं इसलिए। तो ये थोड़ी वर्मिसेलीज थी जिन्हें मैंने घर में ही कलर कर लिया था, तो ये मैंने डाली है और लेयरिंग करती जा रही हूँ इस तरह से। आप चाहें पूरे बॉल में भी मिक्स कर सकते हैं। अब भाई मुझे तो <laughs> ज़ाहिर है वीडियो शेयर कर रही हूँ तो थोड़ा सा प्रेजेंटेबल <laughs> बनाना है, अदरवाइज़ आप पूरे बोल में ऐसे भी मिक्स कर सकते हैं। ये जेली क्यूब्स हैं जो कि मैंने तीन कलर में बनाए थे, तो मैं उन्हें यहाँ यूज़ कर रही हूँ। आप भी कर सकते हैं, आप रेडीमेड जो जेली पाउडर आता है उससे बनाकर कर सकते हैं। कोई भी फ्लेवर इसमें यूज़ कर सकते हैं, ऑरेंज या जो भी कुछ है, पाइनएप्पल, जो आपके पास अवेलेबल है। और नहीं तो आप सिंपली custard, फ्रूट custard बना सकते हैं क्रीम और आइसक्रीम ऐड करके। अब ये मैंने कुछ जो वाइट रसगुल्ले होते हैं ना, चमचम, वो मैंने किए थे, तो वो मैं इसके साथ डाल दे रही हूँ। एक्चुअली मैंने जब सब रह गए थे तो एक ही बोल में रख दिए थे, इस वजह से थोड़ा सा एक दूसरे पे कलर भी आ गया है। हाँ, तो अब ये मेरा custard बन के तैयार है और मैंने इसे टेस्ट किया है। ऑब्वियसली मैं कहूँगी कि बहुत अच्छा बना है, बहुत अच्छा बना है, लेकिन यकीन कीजिए बहुत अच्छा बना है। और इसका जो क्रीमी वाला जो एक वो है ना, वो बहुत अच्छा है। तो प्लीज़ वो उसको खूब विस्क कीजिएगा और उसमें क्रीम ज़रूर ऐड कीजिए और फिर विस्क कीजिएगा। तो ये देखें, ये बन के ऐसे तैयार है। आप लोग इस वीडियो को एंजॉय कीजिए, पसंद आए तो शेयर कीजिए, चैनल को मेरे Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए, और आप सारी चीज़ें मिक्स भी करके खा सकते हैं। ज़ाहिर है मैं भी मिक्स करने जा रही हूँ <laughs> इसको। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care.